हेलो, क्या हाल है सबका? बढ़िया। Okay students, welcome to the lecture number two of quantum mechanics unit number two. इस यूनिट में बच्चे हम श्रोडिंजर वेव इक्वेशन को सॉल्व कर रहे हैं डिफरेंट सिचुएशंस के लिए। आई होप आपने लेक्चर नंबर वन अच्छे से डिटेल में स्टडी करा है, जिसमें हमने Particle in a box को स्टडी किया था और हमने ये सीखा कि भाई Particle in a box में जो हमारा Wave function होता है उसकी क्या फॉर्म होती है। उसके अलावा हमने आइगन वैल्यूज़ फाइंड करी एनर्जी की और मोमेंटम की, और कहाँ पार्टिकल एग्जिस्ट करता है कहाँ नहीं एग्जिस्ट करता, क्या मोमेंटम की एवरेज वैल्यू होगी, ये सब हमने लास्ट लेक्चर में कैलकुलेट करा था when you have a free particle inside a box. आज की जो सिचुएशन है वो है कुछ इस तरह की। हम श्रोडिंजर वेव इक्वेशन को सॉल्व करने वाले हैं for a particle of mass m. हमारे पास एक मास एम का पार्टिकल है, आप उसको थोड़ा बड़ा पार्टिकल फॉर एग्जांपल मार्बल का पीस आप इमेजिन कर सकते हो। तो हमारे पास एक पार्टिकल है जिसका मास एम है और हमने उस पार्टिकल को किसी दीवार पे मारा। पार्टिकल की energy, total energy capital E है और ये हमारी दीवार है। तो ये जो दीवार है इसको हम टेक्निकल लैंग्वेज में step potential बोलेंगे, वो भी मैं आपको समझाता हूँ। तो क्लासिकली क्या होगा, पार्टिकल जब दीवार पे टकराएगा दो चीज़ें हो सकती हैं। अगर इस दीवार के अंदर इतनी जान है कि उस पार्टिकल के इम्पैक्ट को विथस्टैंड कर ले तो ये दीवार यहाँ पे खड़ी रहेगी और पार्टिकल टकरा के बाउंस बैक करेगा। ठीक है, नंबर वन। अगर ये हार्ड है, काफ़ी हार्ड है कि उस पार्टिकल की एनर्जी से ज़्यादा इसमें ताकत है, पार्टिकल के मारने पे भी तो डिपेंड करता है ना। अगर स्लोली फेंकेंगे तो कोई हल्की दीवार भी होगी, पार्टिकल जो है वापस बाउंस बैक करेगा। लेकिन अगर बहुत ज़ोर से मारेंगे किसी दीवार पे और उस दीवार में इतनी ताकत नहीं है कि वो उसको रोक पाए तो वो टूट जाएगी और पार्टिकल आगे चला जाएगा, और अगर ताकत है तो पार्टिकल पीछे आ जाएगा। तो ये दो केस बनते हैं इस सिचुएशन में जो यहाँ पर स्क्रीन पे आपको शो हो रहे हैं। जो हमारा पहला केस है वो है कि हमारे पार्टिकल की एनर्जी वी नॉट से ज़्यादा है। ये वी नॉट क्या है? ये पोटेंशियल एनर्जी है, उस वॉल की पोटेंशियल एनर्जी है जहाँ पे हम पार्टिकल को स्ट्राइक कर रहे हैं। पहले केस में पार्टिकल की एनर्जी ज़्यादा है लेकिन वॉल की एनर्जी कम है। मतलब क्लासिकली क्या होगा कि पार्टिकल दीवार पे जाके टकराएगा और वो टूट जाएगी पहले केस में, मतलब पार्टिकल आगे निकल जाएगा, बाउंस बैक नहीं होगा या उसका कुछ भी पार्ट वापस नहीं आएगा क्लासिकली, अगर एक मार्बल आप इमेजिन कर रहे हो। और दूसरा केस है हमारा जिसमें पार्टिकल की एनर्जी कम है और जो वॉल है उसकी पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा है, E less than V naught. ये हमारा दूसरा केस है जो हम लेक्चर नंबर थ्री में करेंगे। तो अगर पार्टिकल की एनर्जी कम है तो ऑब्वियसली टकरा के वो पीछे ही गिरेगा क्लासिकली, बट क्वांटम मैकेनिकली जब हम इन चीज़ों को देखते हैं, अगर हमारा पार्टिकल एक इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है या न्यूट्रॉन है, तो हमेशा उसके साथ एक वेव एसोसिएट होती है जो हमने ऑलरेडी स्टडी करा है, डी ब्रोगली वेवलेंथ।
और उस पार्टिकल के दूसरी साइड पे जाने की प्रोबेबिलिटी होती है, चाहे जितनी मर्जी हार्ड वॉल हो, मतलब वी जितना मर्जी बड़ा हो, ये सेकंड केस में वी बड़ा है ना, तब भी पार्टिकल की प्रोबेबिलिटी होती है कि वो दूसरी साइड पे चला जाए। इसको बोलते हैं टनलिंग इफेक्ट। वो हम करेंगे आने वाले लेक्चर्स में। और जो हमारी फर्स्ट सिचुएशन है जिसमें हमारे पास एनर्जी जो है इस पार्टिकल की वो कम है, ई सॉरी जो हमारी फर्स्ट सिचुएशन है जिसमें पार्टिकल की एनर्जी ज़्यादा है इस we not से, तो क्लासिकली तो ये टूट जाएगी, but quantum mechanically there is a probability of reflection of the matter wave of the particle, क्योंकि जो पार्टिकल है उसकी कुछ ना कुछ प्रोबेबिलिटी रहेगी कि वो रिफ्लेक्ट करे, ठीक है। क्लासिकली टूट जाएगी बट क्वांटम मैकेनिकली उसका कुछ पार्ट रिफ्लेक्ट करेगा। तो आज हमने इस डेरिवेशन में इसी चीज़ को प्रूव करना है कि इस क्वांटम मैकेनिकल पार्टिकल का रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट क्या है, इस क्वांटम मैकेनिकल पार्टिकल का ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट क्या है, क्या वो पार्टिकल टकरा के जित क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो आगे चला जाएगा दीवार को क्रॉस करके, और कितनी प्रोबेबिलिटी है कि वो पीछे आ जाएगा। तो हमारा ये आज का केस है step potential. I hope आप फिजिकली समझ पा रहे हो। जैसे मैंने यहाँ पे ब्रिक्स लिखा ना, तो आप सोच लो ईंटों की दीवार बनाई है आपने और सीमेंट नहीं लगाया। ये पहली सिचुएशन है जिसमें we not छोटा है और हमारी जो गेंद है उसमें एनर्जी ज़्यादा, मैंने ज़ोर से वो गेंद मारी दीवार पे तो दीवार टूट जाएगी। ये पहला सिचुएशन है। दूसरी सिचुएशन में मैंने सीमेंट लगा दिया दीवार पे, सारी ब्रिक्स को अच्छे से जोड़ दिया, दो दिन वेट करी, पानी लगाया ताकि और हार्ड हो जाए, तो बहुत हार्ड वॉल है दूसरे केस में, और हमारे पार्टिकल की एनर्जी उस केस में कम है और हमने मारी तो वो बाउंस बैक ही करेगा classically. But quantum mechanically there is always some probability of transmitting the particle and reflect reflecting the particle, वो हम देखेंगे। मतलब उसके कुछ जो मैटर वेव का कुछ प्रोबेबिलिटी एम्पलीट्यूड है वो रिफ्लेक्ट भी करेगा और ट्रांसमिट भी करेगा। तो इस सिचुएशन को हम स्टडी करेंगे। Let us write. तो हमारी सिचुएशन जो है ये मैं दोबारा से अब टेक्निकली देखिए डायग्राम कैसे बनाना है। ये ना हमारा वाई एक्सिस है जहाँ पर हमारा पोटेंशियल है, इधर पोटेंशियल इंक्रीज करता है जब हम ऊपर की तरफ जाते हैं, और वन डायमेंशन में हम चल रहे हैं, ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये स्पेस है, ठीक है। और ये जो डायग्राम है ग्राफ है एनर्जी का, <clears throat> ये point x is equal to zero है जिसको हम ओरिजिन बोलते हैं। ये हमारे पास एक वैल्यू है पोटेंशियल की, कांस्टेंट वैल्यू है। X is equal to zero के बाद, x is equal to zero के बाद v की वैल्यू कितनी है, we not के बराबर, कांस्टेंट, ठीक है, कांस्टेंट है। X less than zero, ये रीजन हमारा x less than zero है, ये रीजन हमारा x greater than zero है। X less than zero में क्या है, हमारा v zero है। मैं पिंक से बना रहा हूँ, पोटेंशियल का जो फंक्शन है उसको पिंक से बना रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। ये ज़ीरो है, ठीक है, ऐसे है।
और यहाँ पर एक मैंने मार्क लगा दिया, ये क्रॉस, ये कैपिटल ई है, ये उस पार्टिकल की जिसका मास स्मॉल एम है उसकी एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है ये डॉट। ये पार्टिकल नहीं है, ये उसकी एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है ये वाला क्रॉस, ठीक है। पार्टिकल कहाँ है इस डायग्राम में बना सकते हैं अगर आप बनाना चाहें तो। यहाँ कई बुक्स में ऐसे ऊपर बनाया गया है, ऐसे करके मास एम लिखा गया, बना सकते हैं, बट एक्चुअली फिजिकली ये है, एक वॉल है ब्रिक्स की बनी हुई, जैसे मैंने अभी आपको बताया। इधर हमारे पास इन्फानाइट, इधर हमारे पास एक कांस्टेंट पोटेंशियल वी नॉट है, और इधर से हमारे पास एनर्जी ई का, ये प्रॉपर फिजिकल डायग्राम है, मास एम एनर्जी ई का पार्टिकल इस दीवार पे स्ट्राइक कर रहा है। आप इसको मार्बल इमेजिन कर लो, मार्बल वैसे बड़ा पार्टिकल है, हमारे केस में क्वांटम मैकेनिकल पार्टिकल है, तो आप इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन कुछ इस तरह का समझ सकते हो, और सामने एक कांस्टेंट पोटेंशियल है। अब जब हम इस पॉइंट से ऐसे आगे बढ़ रहे हैं, इस पॉइंट पर आप आ गए x is equal to zero पे, तो क्या होगा, जब particle x equal to zero पे पहुंचेगा तो फिजिकली वो इस दीवार पे पहुंचा है, तो उस पर फोर्स लगेगी, ठीक है। सो वी नॉट कम है तो कुछ पार्ट पार्टिकल का हम मान लेते हैं इधर चला गया, ठीक है, उसको हम बोल देंगे कि एक Wave function मान लेंगे, रीजन टू मान लेते हैं इसको, और कुछ रिफ्लेक्ट बैक कर गया। Let us suppose quantum mechanically ऐसा हो सकता है, एक ही पार्टिकल है but there is some probability of transmitting the probability amplitude of the particle and there is some probability of reflecting back. ये सिचुएशन है। इसको हम क्लासिकली पहले लिख लेते हैं। तो क्लासिकली क्या होगा, क्लासिकली मतलब क्लासिकल मैकेनिक्स, अगर एक मार्बल हो तो क्या होगा, आपको पता है ना फोर्स और पोटेंशियल एनर्जी में ये रिलेशन होती है। यहाँ मैंने D U by D X लिखा, बट हम वी लेके चल रहे हैं, नोटेशन, नोटेशन का फ़र्क है, कई बुक्स में यू है, कई बुक्स में वी है। और at x is equal to zero आपको पता है क्या है, वी कितना है, वी है V naught which is a constant, constant, ठीक है। तो जब आप यहाँ कांस्टेंट पुट, पुट करेंगे, हमारे पास F is equal to zero इस रीजन में जहाँ ये कांस्टेंट है, ठीक है, यहाँ एफ ज़ीरो, इसके बाद कोई फोर्स नहीं लगेगी। इससे पहले भी ये ज़ीरो था, यहाँ भी फोर्स ज़ीरो, यहाँ भी कांस्टेंट है, यहाँ भी कांस्टेंट है, बट इस पॉइंट पे क्या हो रहा है, abrupt change in V. So at, या मैंने एट लिख दिया पहले, इसको थोड़ा मुझे सही करना है, एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो, ठीक है, x greater than zero beyond. अब at x is equal to zero there is abrupt change in V, so therefore force is not equal to zero. मतलब पार्टिकल पे कुछ फोर्स लगेगी। फिजिकली भी आप सोचो एक दीवार है, बॉल जाके टकराई, फोर्स लगेगी ना, but it will slow down. ये नहीं कि बॉल जितनी एनर्जी से आ रही थी, जितनी किनेटिक एनर्जी से आ रही थी, उतनी किनेटिक एनर्जी से निकल जाएगी, ऐसा नहीं होगा। It will be slow down क्योंकि उस बॉल, उस वॉल का, दीवार का कुछ ना कुछ इम्पैक्ट होगा बॉल पे, ठीक है। तो इस केस में ऐसे है, एफ हमारे पास नॉट इक्वल टू ज़ीरो आएगा, therefore particle will slow down and keeps on moving, ठीक है जी। अब क्वांटम मैकेनिकली क्या है, श्रोडिंजर वेव इक्वेशन सॉल्व करेंगे। Now for x greater than zero, पहले हम ना श्रोडिंजर वेव इक्वेशन लिख लेते हैं। लेट अस सी क्या होता है। Now writing Schrodinger wave equation, d square psi by d x square plus two m by h cross square E minus V psi equal to 0. This is time independent Schrodinger wave equation. Equation 1 कौन सी है? इक्वेशन 1 ये है। Here V of x equal to 0 for x greater than, sorry, x less than 0 and V of x is equal to V naught for x greater than 0. ठीक है, ये हमारी इक्वेशन 1 है जो पोटेंशियल को डिफाइन कर रही है। Now for x less than 0, v is 0, potential हमारा 0 है। यहाँ पुट करेंगे, इक्वेशन बनेगी डी स्क्वायर साई 1। अब मैंने रीजन 1 में जो Wave function की फॉर्म बनेगी उसको रिप्रेजेंट करने के लिए साई 1 लगा दिया। So d square psi 1 d x square plus two m E by h cross square psi equal to 0। यहाँ v को मैंने 0 पुट कर दिया, ये टर्म हमारी 0 हो चुकी है। ठीक है, इस इक्वेशन को हम ऐसे लिख लेंगे, यहाँ भी 1 चाहिए, d square psi 1 by d x square plus two m E की जगह हम के वन स्क्वेयर मानेंगे इसको, k one square psi equal to 0। तो ये एक हार्मोनिक इक्वेशन होती है, आई होप आपको पता है। Here k one is equal to under root, आप कंपेयर कर लीजिए दोनों इक्वेशंस को, under root two m E by h cross होगा और इस केस में इसको इक्वेशन फोर मान लेते हैं, के वन बाद में पुट करना पड़ सकता है हमें। अब इसका इक्वेशन थ्री का जनरल सोल्यूशन जो होता है, ये हार्मोनिक इक्वेशन बोलते हैं इसको। Let us highlight this equation, this is very important. ये श्रोडिंजर वेव इक्वेशन की फॉर्म है for the left side region, जिसको हम रीजन वन बोल रहे हैं डायग्राम के अंदर, ये वाला रीजन वन, रीजन टू। अब इसका सोल्यूशन कैसा होता है, तो इट्स जनरल सोल्यूशन हम हमेशा यही करेंगे, हम हमेशा सोल्यूशन निकालने के लिए एस डब्ल्यू ई का वहाँ पे पोटेंशियल की फॉर्म को पुट करते हैं। जैसे लास्ट केस में पोटेंशियल फॉर्म पुट करी थी हमने, फिर बाउंड्री कंडीशन लगाते हैं अननोन्स को फाइंड करने के लिए, वही होना है यहाँ पर भी। सो इट्स जनरल सॉल्यूशन क्या है बताओ, साई वन, या आपने डिफरेंशियल इक्वेशंस पढ़ी होंगी आई होप मैथ्स में, नहीं तो आप अभी के लिए याद रखेंगे कि ये सिनोसॉइडल फॉर्म के सोल्यूशंस होते हैं। ये जो हार्मोनिक इक्वेशंस होती हैं, e raise power iota theta, sine theta, cos theta वहाँ आ जाता है, आई होप आपको पता है। तो ये जनरल सोल्यूशन इस तरह का होता है। तो इसमें हमने एक कांस्टेंट लगा दिया a e raise power iota k one x, ये हमने ट्रांसमिटेड पार्ट के लिए जो एक्स के अलोंग जा रहा है उसके लिए लिखा, जो हमारा इंसिडेंट वेव है पार्टिकल के साथ एसोसिएटेड वेव। और हम यहाँ पे मान के चल रहे हैं कि कुछ ना कुछ पार्ट हो सकता है रिफ्लेक्ट बैक हो, तो हमें नहीं पता, हो सकता है ना भी हो, तो हम बी एक कांस्टेंट मान के चल रहे हैं और रिफ्लेक्टेड वेव के लिए ये सोल्यूशन हमने माना है। बी ज़ीरो आ गया तो हमारा ये पता चल जाएगा हमें कि भाई यहाँ पर रिफ्लेक्टेड वेव है नहीं, मतलब टकराने के बाद पार्टिकल वापस नहीं आया, बस आगे निकल गया। और अगर बी की कुछ वैल्यू आ जाती है तो हम हमें पता चलेगा कि हाँ यहाँ पर कुछ वेव का पार्ट रिफ्लेक्ट भी हुआ है। सो, हमारा अगला काम होता है अननोन्स को फाइंड अननोन्स को फाइंड करना। So here a comma b are unknown constants to find, ये हमने फाइंड फाइंड करने हैं। E raise power iota k one x वाली टर्म हमारी इंसिडेंट वेव को रिप्रेजेंट करती है, ये टर्म हमारी माइनस वाली नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ रिफ्लेक्टेड वेव को रिप्रेजेंट करती है। अब देखो, कभी मैं पार्टिकल बोलता हूँ, कभी मैं वेव बोलता हूँ, तो यही तो Quantum Mechanics की ब्यूटी है। All the quantum mechanical particles have dual nature, they behave like waves as well as particles, है ना, ये आपने पढ़ा डी ब्रोगली हाइपोथेसिस। तो ये हमारे पास हो गया। Now for second region, for x greater than zero क्या होगा, v हमारा we not के बराबर है, जो एक कांस्टेंट है। पुट करेंगे फिर से, डिफरेंशियल इक्वेशन ये बनेगी, श्रोडिंजर वेव इक्वेशन। ना मैंने टू लगा दिया for second region wave function के पैर में।
ये बहुत आसान है। हमारी इक्वेशन में ई माइनस we था ना, अब हम ई माइनस we not कर देंगे, इक्वल टू यहाँ साई टू आएगा equal to zero. Equation number, अभी इसको रहने देते हैं नंबर, इसको देना ऊपर वाले को, ये पाँच है, ठीक है, इसको पाँच देंगे। सिक्स तब देंगे जब मैं इस टर्म को, मैं इसको ना के वन के टू ऐसे पुट करूँगा ताकि मुझे बार बार इतनी बड़ी टर्म ना लिखनी पड़े, और इसका कोई रीज़न नहीं है, मैंने यहाँ के वन पुट करा था ना, just to simplify my calculations. तो हमारी इक्वेशन की देखो फॉर्म इसकी भी वैसी ही बनेगी बिल्कुल। जब मैं यहाँ के टू पुट कर दूंगा ये भी वैसी ही इक्वेशन बन जाएगी ना हमारी। तो इक्वेशन बन जाएगी d square psi two by d x square plus k two square psi equal to zero. Here k two is under root two m E minus V naught. ये बहुत आसान है, ये चीज़ें देखने में थोड़ी सी समझने में विजुअलाइज करने में डिफ़िकल्ट लगती हैं, but calculation point of view से देखो तो बहुत आसान है ये। तो ये हो गया, ठीक है। Now again its general solution is psi two is equal to C e raise power iota, same वैसा ही। अब के टू लगाना है बस, क्योंकि सेकंड रीजन की बात हो रही है तो प्रोपेगेशन कांस्टेंट उस रीजन का लिखेंगे। अब देखो मैंने इसमें भी डी लगा दिया, मतलब मैंने ये माना कि भाई सेकंड रीजन में भी कोई रिफ्लेक्टेड वेव है, बट ऐसा हो ही नहीं सकता। ये हमारा सेकंड रीजन है ना, फिजिकली भी सोचना पड़ता है फिजिक्स में, मैथ्स तो चलो ठीक है वो बता रहा है जनरल सोल्यूशन है। ये हमारा जो सेकंड रीजन है, यहाँ से जो पार्टिकल ऐसे गया कुछ पार्ट, तो वो कहाँ से रिफ्लेक्ट होके वापस आएगा? आ ही नहीं सकता, क्योंकि आगे तो कुछ है ही नहीं, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, है ना, यहाँ पे कोई दीवार नहीं है, कोई पोटेंशियल नहीं है, नथिंग is there. तो इसमें इसका कुछ भी पार्ट रिफ्लेक्ट नहीं होगा। तो इस केस में ये वाली वेव नहीं होगी, रिफ्लेक्टेड वेव नहीं होगी, मतलब माइनस एयोटा के ए वाली टर्म नहीं आएगी, ठीक है। ये बात है यहाँ पे समझने वाली, इसको मैं रब कर दूँ। तो हम डायरेक्टली लिख सकते हैं कि इस सोल्यूशन के अंदर जो हमारी डी वाली टर्म है वो ज़ीरो है, तो हम लिख देते हैं। So now e raise to power minus iota k two x represents, क्या रिप्रेजेंट करती है? A wave associated with particle which is reflecting from region 2. Region 2 मतलब x greater than 0 के लिए, but There is no potential change, कुछ हो रहा है उसके आगे पोटेंशियल का चेंज, कोई दीवार नहीं है, मतलब there is no potential change for x greater than zero. तो वो एक्स इन्फिनिटी तक कांस्टेंट पोटेंशियल ही है, इसका ये मतलब है। To reflect the particle, particle को रिफ्लेक्ट करने के लिए कुछ भी नहीं है आगे, सीधी लैंग्वेज में ऐसे समझेंगे इसको। तो डी ज़ीरो है, which implies that D is equal to zero. तो साई टू हमारा सिर्फ इतना ही है, C e raise power iota K two X, ये हमारी इक्वेशन बनेगी। इसको हम बोल देते हैं सेवन, इस टर्म को, इसको हाईलाइट कर देते हैं जो हमें चाहिए बाद में। ये वैल्यूज़ ना हम ऐसे ही बस लास्ट में मेंशन कर देते हैं, के वन के टू ये है यहाँ पे, which is given by equation six and seven. और एक ये इक्वेशन हमारे काम की है, दिस इज इक्वेशन एट। अब क्या करना है, अब हमें अननोन्स फाइंड करने हैं, जो हम कैसे करते हैं, बाउंड्री कंडीशन लगा के Wave function की, एक्सेप्टेबल Wave function की जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं कि साई एक ऐसा Wave function है जो बाउंड्री पे जहाँ पर अब्रप्ट, अब्रप्ट चेंज आ रहा है पोटेंशियल में, वहाँ पे कांस्टेंट रहेगा, साई सेम रहेगा, साई वन साई टू के बराबर होगा at x is equal to zero, और Wave function कॉन्टीन्यूस होना चाहिए, उसका फर्स्ट डेरिवेटिव जो है वो भी कॉन्टीन्यूस रहेगा at x is equal to zero. तो हमने ये कंडीशन लगानी है। सो अप्लाइंग बाउंड्री कंडीशंस, हाँ जी, क्या करना है, पहली condition psi one at x is equal to zero, ऐसे लिख लेते हैं इसको ना, फिर थोड़ा सुंदर लगता है टेक्निकली सा, ऐसे must be equal to psi two at x is equal to zero. Simple, तो ये बहुत आसान है। देखो x is equal to zero, psi one put करते हैं यहाँ पे, साई वन ये था a e raise power iota K one X, वहाँ ज़ीरो लगा दिया, plus B A raise power minus iota K one X, यहाँ भी ज़ीरो लगा दिया, is equal to C e raise power iota K two X, यहाँ भी ज़ीरो लगा दिया। ठीक है, यही था ना। तो e raise power zero is one, so यहाँ पे आ गया A plus B equal to C. तो ये भी इक्वेशन हमारे काम की है, इक्वेशन नंबर नाइन। ठीक है, एक ये हो गया। सेकंड कंडीशन हमारी क्या है, इसको वन लगाते हैं, फर्स्ट कंडीशन है। सेकंड बाउंड्री कंडीशन क्या है, D psi one by D X at x is equal to zero must be equal to D psi two by D X at x is equal to zero. मतलब अब बाउंड्री पे फर्स्ट डेरिवेटिव्स भी सेम रहेंगे, कॉन्टीन्यूस होंगे। ठीक है, ये कंडीशन होती है एक्सेप्टेबल Wave functions की, वो आपको पता है। तो अब हमने इसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, बस इतना सा समझ लो, तो क्या आएगा, आयोटा के वन आगे आएगा, बाकी same term as it is आ जाएगी। ये मैंने साइड पे बता दिया। अब देखो मैं डायरेक्ट इक्वेशन लिख रहा हूँ, iota K one A e raise power iota K one zero ठीक है ना, ऐसे ही आएगा ना ज़ीरो, एक्स की जगह मैंने ज़ीरो डायरेक्टली पुट कर दिया। जब आप इस टर्म को डिफ्रेंशिएट करोगे plus minus iota k one b e raise to power minus iota k one zero equal to iota k two c e raise power iota k two zero. अब फिर से ये वाली टर्म्स जो हैं वो वन हो जाएंगी। कौन कौन सी? ये टर्म वन हो जाएगी, यहाँ पर ये टर्म भी वन हो जाएगी, पावर ज़ीरो है, और ये भी यूनिटी हो जाएगी, पावर ज़ीरो है। बाकी जो बचा उसको हम लिखेंगे आयोटा के वन यहाँ कॉमन आएगा, माइनस साइन अंदर बचेगा, आयोटा से आयोटा कैंसिल होगा, so iota k one common bracket में ए माइनस बी और इधर iota k two c, iota से आयोटा कट गया और हमारे पास आ गया a minus b is equal to k two by k one into c. Simple equation ten. ये ना लगते ही हैं लंबे और चौड़े और डिफ़िकल्ट होते, आसान है ये आर्टिकल सारे, लेकिन ये डेरिवेशन तो चलो आपको एक बार करनी है, बट जो इसका रिज़ल्ट है उसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्वांटम मैकेनिकली क्या हो रहा है, क्योंकि आगे जाके हम एप्लीकेशंस देखेंगे ना जब, तो आप देखना कि इन सब चीज़ों के कारण ही जो आज की डेट में हमारे पास डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स, अब देखो हम स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप बना चुके हैं, हमारे पास टेम है, tunnelling electron microscope, tunnelling effect study करेंगे। अब उस प्रिंसिपल पे बेस पे हमने इलेक्ट्रॉन्स को देखने के लिए microscope, tunnelling electron, electron are use as a particle there, but we can you we can see very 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 small objects using TEM. तो वो कैसे होती हैं चीज़ें, जब ये बेसिक फिजिक्स समझ आएगी फिर वहाँ पे पहुँचेंगे ना हम। तो यहाँ तक हम पहुँच गए। Now we have two equations nine and ten. तो नाइन को मैं ना यहाँ वापस लेके आ रहा हूँ, a plus b is equal to c. अब इनको ऐड कर दो, तो एडिंग इसको बोल लेते हैं नाइन वापस, तो आ जाएगा two a is equal to one plus k two by k one c, और यहाँ से हमने निकाल लेना सी, तो सी आ जाएगा टू के वन, एल सी एम ले लिया मैंने, k one plus k two into a. ये इंपॉर्टेंट इक्वेशन है हमारी, इसको हम बोलेंगे इक्वेशन नंबर इलेवन। ये हमारे पास c in terms of a आ गया। अब हमने बी निकालना है, तो बी के लिए क्या करूं, एक ये इक्वेशन है, एक ये इक्वेशन है, इनको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, ए से ए कट जाएगा, बी दोनों ऐड हो जाएंगे, इधर वन माइनस आ जाएगा। करते हैं नेक्स्ट शीट पे। So subtracting Ten from nine, two B is equal to one minus K two by K one into C. So two B, अब यहाँ सी पुट कर देंगे, यहाँ आ जाएगा K one minus K two by K one, ये मैंने एलसीएम ले लिया, सी की वैल्यू पुट करी which is two K one upon K one plus K two. K one से के वन कैंसिल, टू से टू कैंसिल, यहाँ पे ए, तो बी आ गया K one minus K two upon K one plus K two. बड़ा आसान कैलकुलेशन है ये। हाइड्रोजन एटम सॉल्व करेंगे ना फिर देखना कैलकुलेशन, उसमें श्रोडिंजर इक्वेशन को स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स में पहले लेके जाया जाता है, फिर सॉल्व करा जाता है, क्योंकि हाइड्रोजन एटम का जो पोटेंशियल है उसकी स्फेरिकल सिमेट्री है ना, वो हम बात करेंगे वहाँ पे जाके। चलो आगे चलते हैं। अब ये बी आ गया और हमारे पास सी ए सी भी आ गया इन टर्म्स ऑफ ए। अब साई वन को हम दोबारा से लिखेंगे। नाउ फ्रॉम फाइव हमारा जो फंक्शन था Wave function ही तो हमें फाइंड करना होता है ना, तो psi one is A e raise power iota K one X plus यहाँ था बी, बी की जगह मैंने वैल्यू पुट कर देनी है, ये आ गया, और साई टू आ गया टू के वन ये into A into e raise power iota K two X. अब इनको समझते हैं ये क्या है। अब यहाँ पर ए भी कांस्टेंट है, जो एक नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट है, उसको नॉर्मलाइजेशन कंडीशन से फाइंड किया जाता है। बट यहाँ पर ये बात समझने वाली है जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इस Wave function में तीन पार्ट्स हैं। जहाँ प्लस एक्स वाली टर्म है ये हमारा इंसिडेंट Wave function है, साई इन इंसिडेंट, जो हमारा इंसिडेंट पार्टिकल था उसको रिप्रेजेंट करता है ये वाला पार्ट। जहाँ माइनस के वन एक्स, अब देखो ये टर्म जीरो नहीं आई बी वाली, अपने आप तुम्हारे सामने ये आंसर आया है। तो ये जो पार्ट है इसको बोला जाता है साई रिफ्लेक्टेड, ये रिफ्लेक्टेड वेव को रिप्रेजेंट करता है क्योंकि इसमें minus iota K one X direction उल्टी हो गई है यहाँ पे, नेगेटिव एक्स एक्सिस। ये जो है इसको बोला जाता है psi transmitted. So we have three waves here. तो ये सबसे पहले प्रूफ होता है। So we will conclude, conclude here that so as psi one has reflected part psi R E, जो इसके बराबर है, मैं इसको हाईलाइट कर दूं, दोबारा से लिखना होगा आप लिख देना। Therefore there is probability, some probability of reflecting the particle. हालांकि हमारी कच्ची दीवार थी, कच्ची मतलब सीमेंट नहीं लगाया था, पार्टिकल के टकराने से टूट जानी चाहिए। बॉल होती तो इतनी कच्ची है, आप पेपर इमेजिन कर लो, छोड़ो ईंटें भी छोड़ दो, पेपर इमेजिन कर लो, उस पर हमने एक मार्बल मारा तो फट जाता पेपर, मार्बल निकल जाता, उसका कुछ भी पार्ट वापस ना आता। बट इसी केस में, इसी सिचुएशन में पोटेंशियल लेस है और इलेक्ट्रॉन आ रहा है और वो उसको पार करके आगे जा सकता है, फिर भी उसका कुछ ना कुछ पार्ट रिफ्लेक्ट हो गया यहाँ पर। ये यहाँ पर जो है ये क्वांटम मैकेनिकल रिजल्ट है जो क्लासिकली देखने को नहीं मिलता, ठीक है। And also there is transmitted part also is there. So अब हम रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट निकालेंगे कि कितनी प्रोबेबिलिटी है पार्टिकल के रिफ्लेक्ट होने की और कितनी है ट्रांसमिट होने की, और फिर हम प्रूव करेंगे कि sum of reflection coefficient and transmission coefficient is unity, मतलब टोटल पार्टिकल उतना ही है, इंसिडेंट वेव है जितनी, और इन दोनों कॉफिशिएंट्स का सम वन है, ठीक है। वो अभी हम प्रूव करेंगे, ऐसे एग्जाम में भी प्रूव करने के लिए आता है। So now let us find reflection coefficient, इसको हम आर से डिनोट करेंगे, and it is what, it is probability current density. इसके ऊपर पूरा एक लेक्चर है प्रोबेबिलिटी करंट डेंसिटी के ऊपर, of reflected wave upon ratio होती है ये, कितना रिफ्लेक्ट हुआ पार्टिकल की वेव का पार्ट, पार्टिकल एक ही है देख लो, probability current density of incident wave, तो इंसिडेंट में से कितना पार्ट रिफ्लेक्ट हुआ, ये डेफिनेशन अभी मैंने आपको बताई, रिफ्लेक्शन कॉफिशिएंट। अब इसको हम डिनोट कैसे करते हैं, जे की टर्म्स में हम करंट डेंसिटी को डिनोट करते थे, तो J R E upon J incident, जिसका फॉर्मूला हमारे पास ये था। जे का फॉर्मूला करंट डेंसिटी वाला लेक्चर देखना, फ्री पार्टिकल के लिए मैंने वहाँ पर निकाला इन टर्म्स ऑफ वेलोसिटी, तो ये था velocity times rho. What was rho? Rho is probability current density, probability density, not current, probability density rho. So it is V one rho reflected upon V one rho incident. अच्छा, ये वी वन वी वन ही क्यों लिया? क्योंकि हम रिफ्लेक्टेड पार्टिकल की बात कर रहे हैं, रिफ्लेक्टेड वेव की, जो रीजन वन में ही रहेगी। तो रीजन वन में उसकी वेलोसिटी वी वन है, रीजन टू में हम मान लेंगे वी टू है, तो वहाँ ये टर्म आ जाएगी। तो यहाँ पर ये दोनों टर्म्स कट जाएंगी, ये वेलोसिटी वाली। अब रो क्या होता है? रो होता है साई स्टार साई, बट एक बार हम रिफ्लेक्टेड के लिए करेंगे और एक बार हम इंसिडेंट के लिए करेंगे। ये सब हम चीज़ें अब पढ़ चुके हैं कि Wave function का कॉम्प्लेक्स कंजुगेट उसी से मल्टीप्लाई कर दो तो हमारे पास बन जाती है प्रोबेबिलिटी डेंसिटी। अब यहाँ वैल्यूज़ पुट करेंगे हम, ठीक है, सारी रिफ्लेक्टेड और उसकी, तो देखते हैं क्या आता है। लेट अस डू, और आ जाएगा वैल्यू के लिए A star K one minus K two upon K one plus K two, ये जस्ट एक नंबर है, के वन के टू पीछे लिखे हुए हैं, iota K one x into A, फिर से same term K one minus K two upon K one plus K two, इसका कोई कॉम्प्लेक्स कंजुगेट नहीं होगा, ये रियल नंबर है, और यहाँ minus iota K one X होगा। ये हमने दोनों Wave function ऊपर पुट कर दिए। डिनोमिनेटर में हमारे पास A star e raise to power minus iota K one X, ये हमने इंसिडेंट Wave function का कॉम्प्लेक्स कंजुगेट किया और ये हमारे पास इंसिडेंट Wave function है। तो यहाँ पर क्या चीज़ें कट जाती हैं, ए स्टार से ए स्टार, ए से ए कटेगा, ये दोनों आपस में कटेंगे, ये दोनों भी आपस में कटेंगे, तो it will be equal to, यहाँ पे लिख दूँ K one minus K two upon K one plus K two का होल स्क्वायर। ये रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट है जो उन कॉन्स्टेंट्स पे डिपेंड करता है, जिसमें के वन हमारा क्या था, के वन क्या है याद है, two M E upon H cross, K two था two M E minus V naught upon H cross. तो ई और वी का जितना डिफरेंस है ना वो इसको इफेक्ट करेगा कि कितना पार्ट रिफ्लेक्ट हुआ। जितना ज़्यादा डिफरेंस होगा के टू उतना बड़ा होगा हमारे पास, और यहाँ डिफरेंस उतना बड़ा आ जाएगा, उतना पार्ट हमारे पास जो है कम रिफ्लेक्ट होगा। डिफरेंस कम होने से, डिफरेंस कम होने से हमारे पास के टू छोटा हो जाएगा, के टू छोटा होने से यहाँ पर रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट बड़ा आएगा। तो ये के वन के टू पे डिपेंड करता है, इस बात का ध्यान देना। ई और we not का डिफरेंस कितना है, कितना पार्ट रिफ्लेक्ट होगा, इस चीज़ पे डिपेंड करता है। आगे चलते हैं, अब हम ट्रांसमिटेड पार्ट के लिए बात करते हैं। एक चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि here R is not equal to zero, ये हमने लिखना है, अनलेस एक कंडीशन है K one is equal to K two, जब तक के वन के टू के बराबर नहीं होता है ना। अच्छा, अगर के वन के टू के बराबर हो गया मतलब वहाँ step potential ही नहीं है, मतलब we not zero है, ये देख लो we not zero है, तब तो सेम ही रहेगा ना, तो उस केस में फिर there is no reflection of the wave, ठीक है। सो हम लिख लेते हैं, thus there will be some reflection at x is equal to zero, at step भी बोल सकते हैं, ये प्रूफ करने के लिए भी आ जाती है यही वाली स्टेटमेंट, ठीक है। ओके, क्लासिकली ऐसा नहीं होगा, मैं बहुत बार बता चुका हूँ क्यों नहीं होगा। अब हम ट्रांसमिशन कोफिशिएंट निकाल लेंगे, बस अब फिनिश होने वाला लेक्चर हमारा।
Transmission coefficient, transmission coefficient की डेफिनेशन है T is equal to J transmitted upon J incident, वही सेम है प्रोबेबिलिटी करंट डेंसिटी के टर्म्स में। अब यहाँ वैल्यूज पुट करेंगे। अब जे ट्रांसमिटेड में वी टू आएगा, साथ में आएगा psi transmitted star psi transmitted, नीचे आएगा इंसिडेंट में वी वन, साथ में आएगा psi incident star psi incident. अब V one V two different आ गए जो यहाँ पर कैंसिल नहीं होंगे, ठीक है। अब इसकी वैल्यूज पुट करेंगे हम, तो टी आ जाएगा वी टू, साई ट्रांसमिटेड में ये था हमारे पास two K one upon K one plus K two, जो कि दो बार आएगा तो मैंने स्क्वायर कर दिया, कॉम्प्लेक्स कंजुगेट भी है साथ में, साथ में ए स्टार ए आएगा। डिनोमिनेटर में V one, incident wave function में हमारे पास A star e raise power minus iota K one X और A e raise power iota K one X है, ठीक है। इसके साथ भी थे ये चीज़ें, मैंने पहले ही काट दी हैं, यहाँ मैं काट देता हूँ, ये इससे कट जाएगा। तो ये बन गया V two by V one into four K one square upon K one plus K two का होल स्क्वायर। ये आया ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट, ठीक है। अब हम प्रूव करेंगे कि इनका जो सम है वो टी और आर का वो यूनिटी है, ठीक है। उसके लिए पहले मुझे वी वन वी टू यहाँ पुट करना पड़ेगा, फिर होगा प्रूफ। ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट ये है हमारे पास, ये हमारा फाइनल रिजल्ट है। Now let us put V one. अच्छा, velocity of the particle is momentum divide by mass, और momentum is H cross K, H cross K one divide by mass, ये हम कर चुके हैं, ठीक है। और वी टू क्या है, V two is similarly H cross K two by M. अब ये पुट करेंगे वहाँ पे, तो ट्रांसमिशन कॉफिशिएंट में ऊपर वी टू था, H cross K two by M, उसके साथ था हमारे पास four K one square, denominator में H cross K one by M, V one है नीचे, साथ में के वन प्लस के टू का स्क्वायर, ठीक है। काट दो उसको, मैं इसे मास कर दूँ, ये वाला के वन इससे काट दो, तो ये आ गया फोर। ये फाइनल रिजल्ट है जिसमें वी वन वी टू नहीं आ रहे, ठीक है, कि in terms of K one K two. तो फिर से आप देखिए कि ट्रांसमिशन कितनी होगी, ये भी किस पे डिपेंड करता है, के वन के टू की वैल्यूज़ पे, कितना डिफरेंस है we not और ई का। तो these are the reflection and transmission coefficients. Now to prove कि their sum is always unity, ये ऐसे भी बोल देते हैं, प्रूव करो इसको। तो वैल्यूज़ पुट करके आप देख लो, सम इज यूनिटी, हमारे पास आर ये है, के वन ये लिखा हुआ है, ठीक है, इसको पुट करते हैं वहाँ पे। So R is K one minus K two Upon K one plus K two whole square. ये मैं नहीं करूँगा, बस आप इसको सॉल्व करो, कॉपी पे देखो, आपको अच्छा लगेगा। जब आप इसको प्रूफ कर देंगे ना कि ये कितना आता है, इसको सॉल्व कर लेना, ये वन आ जाएगा। ये आपने खुद करना है, L H S is equal to R H S. चलो, तो यहाँ पे ही हम अपना आज का ये लेक्चर फिनिश करते हैं। इसमें इससे ज़्यादा भी कुछ नहीं बताने वाला। नेक्स्ट हम कल करेंगे step potential वाला ही केस नेक्स्ट वीडियो में, लेक्चर नंबर थ्री में। ये क्या है, यहाँ पे खाली पेज आ गया एक, एक मिनट, हाँ नहीं कुछ डिलीट हुआ लगता है, नहीं वैसे ही खाली पेज है, ठीक है। तो अब इसमें हमने जो आज एक केस कर लिया वो देख लिया हमने ना, मैं चलता हूँ वापस यहाँ पे। तो ये केस हमारा हो गया कि जब पार्टिकल की एनर्जी वी नॉट से ज़्यादा है। अब जब कम होगी तो क्या होगा, क्लासिकली बॉल टकरा के वापस आएगी, उसको हिला नहीं सकती वॉल को। But quantum mechanically there is the probability of transmitting some part of the matter wave of the particle, there is some probability, वही हमने फाइंड करनी है। ट्रांसमिशन कोफिशिएंट वहाँ भी निकलेगा, रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट वहाँ भी निकलेगा। जब पार्टिकल की एनर्जी कम है और हमारी दीवार जो है वॉल वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, इतनी स्ट्रॉन्ग है कि हमारी बॉल टकराने के बाद उसको तोड़ नहीं सकती या उसमें से आर पार नहीं जा सकती classically, but quantum mechanically electron उसमें से बाहर जा पाएगा। We will see in the next video. So we will meet in the next class. Thanks for watching.